hi friends, मैं हूं आपका दोस्त azmath. चलो ये वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन बताऊंगा। एक ब्रदर का कमेंट आया था, कुछ दिन तक उनकी murgi अंडों पर बैठ रही है खुड़क पर, उसके बाद उठ जा रही है। ओके दोस्तों, ये सवाल है उनका। बहुत सारे लोगों को भी ये दिक्कत रहती है। फुल इन्फॉर्मेशन बताऊंगा, ये वीडियो में एंड तक देखते रहिएगा। ओके दोस्तों, अगर से मेरे वीडियोस आपको हर रोज़ चाहिए तो नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब दिख रहा है, बस वो दबाने से मेरे हर वीडियोस आपको आते रहेंगे। और ये I card जो दिख रहा है इस पर मेरी प्लेलिस्ट दे दूंगा, जो आई बोलकर दिख रहा है उस पर मेरे 85 तक वीडियोस रहेंगे। हर इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी वहाँ। अगर से कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं मिली तो नीचे डायरेक्ट एक कमेंट कर दीजिएगा, ज़रूर आपके सवाल का जवाब दूंगा। ओके दोस्तों, चलो अभी ये इन्फॉर्मेशन बताता हूँ वीडियो में। कुछ मुर्गियाँ ऐसे रहते हैं इस तरह अच्छे से बैठ जाते हैं। ओके दोस्तों, और वो ब्रदर का ये भी कमेंट था कि पहले तो बच्चे निकालिए, वो दूसरी बार bithaye है तो murgi उठ उठ जा रही है चुप चुप के। ओके दोस्तों, तो आपको क्या करना है, अगर से उठ जा रही है तो आपको एक टोकरा लेना चाहिए। अभी आपको बता देता हूँ। ओके दोस्तों, यहाँ पर एक टोकरा देख सकते हो आप। हाँ, तो आपको इससे क्या होगा, ये जो टोकरा दिख रहा है आपको, इससे murgi थोड़े मुर्गियाँ रहते हैं अंडों पे bithaye के बाद उठकर खड़े हो जाते हैं मुर्गियाँ। तब उठकर खड़े हो जाएंगे तो murgi की गर्मी वो अंडों पर नहीं लगेगी, तो बच्चे नहीं निकलने के चांसेस है ज़्यादा। ओके दोस्तों, आपको क्या करना है, अगर से वो murgi उठ जा रही है बार बार, तो आपको एक 5-6 दिन लगातार क्या करना है, एक murgi को थोड़ी देर के लिए इस तरह खाने को छोड़ दीजिएगा, दाना या पानी रख देकर छोड़ दीजिएगा, उठा दीजिएगा। उसके बाद जब वो खाना दाना और पानी पी लेगी तो आपको क्या करना है, वहाँ से लेकर अंडों पे रख देना है murgi को। इस तरह रख देकर ये टोकरा दिख रहा है आपको, सिर्फ इस तरह मूछ देना है। ओके, तो क्या नहीं बोल रहा मैं इधर। हाँ फ्रेंड्स, समझ में आ गया ना। तो इस तरह टोकरा मूछना है। मूछे के बाद आपको ध्यान से याद रखनी है कि एक तरफ से शांत रहनी चाहिए, किसी भी तरफ से। यहाँ देख सकते। ओके दोस्तों, आपको खुड़क भी आपको किस तरह बिठाना है, murgi को पहचानना है, murgi की मेंटालिटी आपको जाननी पड़ेगी दोस्तों, क्योंकि ये murgi अभी देखिएगा यहाँ पर कितना शोर कर रही है, वो अंडों को छीने नहीं देगी, वो उसके पास भी नहीं जाने देगी। देख रहे हो ना। हाँ, इस तरह कुछ मुर्गियाँ रहते। ये फार्म में सबसे बेहतर murgi है, अच्छे से बैठती है। ओके फ्रेंड्स, वो बैठ जाएगी अच्छे से। कुछ मुर्गियाँ इस तरह होते हैं, अभी यहाँ जाएंगे हम, थोड़ा सा शोर मचाएंगे खाली। ओके, तो यहाँ भी देख सकते हो, ये थोड़ा सा शोर मचाएंगे। ओके, तो ये अच्छा बैठेंगे, पर जितना अच्छा ये बैठ रही है murgi यहाँ पर, इतना अच्छा नहीं बैठेंगे वो, तो हिफाजत से नहीं बैठेंगे। ओके दोस्तों, पर निकालेंगे वो भी मुर्गियाँ। पर आपको क्या करना है, इस तरह जो murgi है उस तरह की murgi को आप पहचानना है आपके फार्म में जो अच्छे से अंडों पर बैठती है, वो murgi को निकाल कर आप रख सकते हो खुड़क के लिए। ओके दोस्तों, अगर से कुछ भाइयों के पास अच्छी murgi नहीं रहती है खुड़क बिठाने की, जो अंडे देती है उसे ही बिठाना पड़ता है, उसे लोग भी बिल्कुल बिठा सकते हैं, जो मैंने तरीका बताया हूँ आपको। ओके, एक 5-6 दिन लगातार करिएगा।
मैं कितने दिन करता हूँ, सिर्फ 24 आवर्स इस तरह रखने से murgi एज it is आदत हो जाएगी, फिर बैठ जाएगी। ओके दोस्तों, क्योंकि हमको सेटअप इस तरह करके रखना चाहिए कि हम एक नई murgi को बिठा रहे हैं तो पास एक पुरानी murgi रहना चाहिए। वो पुरानी murgi को देखकर वो नई murgi एज it is बैठ जाएगी, क्योंकि उसके माइंडसेट से खेलना चाहिए अपन को। क्योंकि एक murgi बैठी है वो पुरानी है, ऑलरेडी आपको बैठे हुई रहेगी वो 10-15 दिन की murgi जो रहती है, उसके बाद नई murgi को बैठा देना आप, तो इसे देखकर वो भी आराम से बैठ जाएगी अच्छे से। अगर से वो उठ जाएगी तो ये murgi जाकर उसका अंडा कब्जा करेगी कहकर एक डर रहता है उसे, इसीलिए वो अंडों को नहीं छोड़ेगी। ओके दोस्तों, ये भी एक टेक्निक रहती है। ओके, आपको समझ में आ रही होगी इन्फॉर्मेशन पूरी। अगर से इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो दिल से एक लाइक मार देना, और मेरे अगले वीडियोस आपको आने के लिए नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब दिख रहा है बस वो दबा दीजिएगा दोस्तों। ओके, अभी हल बताता हूँ आपको, पूरी इन्फॉर्मेशन बता दिया हूँ। अभी शॉर्ट में एक इन्फॉर्मेशन बताऊँगा आपको कि आपको खुड़े की murgi लाना है, अंडों पे बिठा देना है, चाहे वो दूसरी murgi के अंडे हो या उसकी ही murgi के अंडे हो, तो इस तरह बिठा देना है। बिठाकर ये टोकरा दिख रहा है आपको, murgi उठकर नहीं ठहरनी चाहिए। अगर से पूरा पैक करोगे तो उसमें हवा नहीं जाकर मरने के चांसेस भी रहते हैं। 99% ये नहीं होगा, क्योंकि ये जो टोकरा रहेगा इसके नीचे से बहुत सारी जाली के जैसा रहता है, हवा जाएगी, पर फिर भी आपको अच्छे से हवा जाने के लिए जो इस तरह आपको बाजू से आपको वीडियो में दिखाई दे रहा होगा, इस तरह अच्छे से रखना चाहिए। ओके दोस्तों, शांत रखनी चाहिए थोड़ी, तो हवा जाने के लिए इस तरह करना है। 5-6 दिन, दिन में एक बार उठाकर फिर बिठा दोगे ना, सिर्फ 1-2 मिनट के लिए आपका टाइम निकालोगे ना, तो बच्चे कंपलसरी 100% बहुत ज़्यादा बच्चे निकालेगी। ओके दोस्तों, उसके बाद आप 5-6 दिन के बाद आदत हो गई, वो उस तरह ही बैठ रही है तो टोकरा निकाल दे सकते हो एज it is, वही उठ जाएगी, वही खा लेगी, फिर वही बैठ जाएगी। ओके दोस्तों, इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो लाइक मार देना एक, और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much watching for my video. Have a nice day.